Manas puja के लिए हमारे अंतर में जिस प्रकार पंचभूत विद्यमान हैं, उन्हीं पंचभूतों के द्वारा भगवान श्री रामकृष्ण देव की पूजा पद्धति में जो पूजा बताई गई है, उसी का यहाँ पाठ किया जा रहा है। भगवान श्री रामकृष्ण देव का ध्यान करने के पश्चात इस Manas puja को विभिन्न वस्तुओं के द्वारा जब हम बाहर से किसी प्रकार से पूजा करते हैं, किंतु ये सब वस्तुएँ पंचभूतों के द्वारा ही तो बनी हैं और हमारा शरीर भी पंचभूतों के द्वारा बना है। पंचभूतों का कहने का अर्थ है पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि और आकाश। इन सब पांच चीज़ों से इन हमारा शरीर बना है। इन्हीं सब पांच चीज़ों से ही संपूर्ण पृथ्वी, संपूर्ण समष्टि, जितना भी हमारा चिंतन होता है वह सब वहाँ बना है। और उसको बाहर से न लाकर अपने ही अंतर से सभी पूजा के द्रव्यों को प्राप्ति कर ली जा रही है। उसी को हम भगवान श्री रामकृष्ण देव के चरणों में Manas puja के रूप में अर्पित कर रहे हैं। इसके लिए सबसे पहले भावना करनी है कि हृदय कमल के अंतर में सुधा समुद्र विद्यमान है और उस पर अवस्थित रत्न दीप है, जिसके मध्य भाग में कल्पतरु के नीचे रत्न सिंहासन पर मणिपीठ पर भगवान श्री रामकृष्ण देव विराजमान हैं। ये हमारे इष्ट देव हमारे हृदय में विराजमान है। इस कल्पना की, हृदय में इसकी कल्पना करके हम इस पूजा का आयोजन और निष्पादन करते हैं। फिर ऐसा चिंतन किया जाता है कि हृदय स्थित जो कमल है उस पर हम आसन जो है उस पर हमारे भगवान बैठे हैं, उनका स्वागत कर रहे हैं, उनका आवाहन करते हैं। फिर सहस्रार जो कि हमारे मस्तक के ऊपर है, इस सहस्त्रार से जो अमृत विसर्जित हो रहा है, क्योंकि सहस्त्रार में कहते हैं कि जब ये सहस्त्रार पर हम अपने गुरुजनों को अपने हाथ रखने के लिए बोलते हैं कि प्रभु थोड़ा आप अपने हमारे सिर पर हाथ रख दीजिए, तो इसका योग में है कि हमारे मस्तक पर जो हमारा सहस्रार कमल है वहाँ से अमृत वर्षण होता है। अमृत का अर्थ ज्ञान रूपी अमृत वर्षण होता है। क्या ज्ञान होता है? कि ये सृष्टि में ईश्वर ही एक हैं। श्री रामकृष्ण जैसे बोलते हैं कि ये सब कुछ जो मैं देख रहा हूँ, वो सब ईश्वर ही बने हैं। तो ये जो ज्ञान है, ये सहस्रार कमल पर हम अपने गुरु का ध्यान करते हैं और गुरुदेव की कृपा से ही ज्ञान प्राप्त होता है और वही अमृत है। उसी अमृत से ही जो सब समय क्षरित हो रहा है, हम उसी अमृत के द्वारा ही भगवान के चरणों को धोने का जल लेते हैं। फिर उसके बाद हमारा जो अर्घ्य जो प्रदान करते हैं भगवान को, हमारा मन ही उनके चरणों में अर्घ्य के रूप में होगा, वही हम उनको निवेदित करते हैं। फिर विभिन्न प्रकार से जो आचमन के लिए जो प्रक्रिया जो हम भौतिक रूप से करते हैं, वही प्रक्रिया इसी अमृत का चयन करके आचमन और स्नान इत्यादि का जल हम भगवान को समर्पित करते हैं। जो हमारे शरीर में आकाश तत्व है, वह एक प्रकार से वस्त्र का रूप है। इस आकाश ने संपूर्ण सृष्टि को अपने में समाहित कर रखा है। सभी को यही वस्त्र प्रदान किए गए हैं। माँ काली जब दिक वस्त्र है, चाहे दिक का दिशाएँ, इन दिशाओं को जब वो धारण करके रखी हैं, इसका अर्थ है ये दिशाएँ, ये आकाश ही उनके वस्त्र हैं, जिसको हम रात दिन अपने चारों ओर उसका स्पर्श या उसके अंदर में हमारी अवस्थिति अनुभव करते हैं। इसी प्रकार जब पूजा में वस्त्र दिखाया जाता है तो हमारे अंतर से आकाश तत्व का वहाँ व्यवस्था की जा रही है कि इसी आकाश तत्व को वस्त्र के रूप में दिखाया जा रहा है। क्षिति तत्व रूप गंध, हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी का जो सार स्वरूप है उसको गंध बोला जाता है। तो हम हमारी पृथ्वी तत्व से हम उन्हें गंध प्रदान कर रहे हैं। चित्त रूप पुष्प, हमारे चित्त में जो नाना प्रकार के विचार हैं वही हमारे जीवन के पुष्प हैं। उन चित्त को, उस चित्त को पुष्प के रूप में भगवान को अर्पित कर रहे हैं। और जो धूप हम प्रदान कर रहे हैं भगवान को, वो धूप क्या है? वो हमारे प्राण है। जब तक सांस है तब तक आस है, तो जब तक प्राण है तब तक ये प्राण भगवान के लिए धूप के रूप में सब समय समर्पित हो, इस प्रकार से बताया गया है। और जो तेज है हमारे अंतर का, उसको दीपक के रूप में, तेज का अर्थ है अग्नि। अग्नि का जो स्वरूप तेज है वो भी हमारे शरीर में ही विद्यमान है। अग्नि का जैसे हम बोलते हैं जठराग्नि, पेट में खाना खाने से पच रहा है कि नहीं पच रहा है, जठराग्नि के प्रबल होने से पता चलता है, माने अग्नि है। और सहस्रार से जो क्षरित सुधा समुद्र रूप है, सुधा जितना भी अमृत स्वरूप जो कुछ भी है हमारे अंतर में, वो सहस्रार से क्षरित हो रहा है, सहस्रार से बह रहा है, उसी को हम भगवान के चरणों में नैवेद्य के रूप में समर्पित कर रहे हैं। प्रभु, आप इसे स्वीकार करिए। इसका अर्थ है, हम अपने आप को ही Manas puja के रूप में प्रदान कर दे रहे हैं। हम अपने आप को ही संपूर्ण रूप से भगवान को समर्पित कर दे रहे हैं। आइए इसका पाठ करते हैं। ओम हृत्पद्मासनं दद्यात् सहस्रारच्युतामृतैः पाद्यं चरणयोर्दद्यात् मनस्त्वर्घ्यं निवेदयेत्। तेनामृतेनाचमनीयं स्नानीयं तेन च स्मृतम्। आकाशतत्त्वं वस्त्रं स्यात् गन्धः स्यात् गन्धतत्त्वकम्। चित्तं प्रकल्पयेत् पुष्पं धूपं प्राणान् प्रकल्पयेत्। तेजस्तत्त्वं च दीपार्थं नैवेद्यं स्यात् सुधाम्बुधिः। अनाहतध्वनिर्घण्टा वायुतत्त्वं च चामरं सहस्रारं भवेत् छत्रं शब्दतत्त्वं च गीतकम्। नृत्यमिन्द्रियकर्माणि चाञ्चल्यं मनस्तथा सुमेखलां पद्ममालां पुष्पं नानाविधं तथा। अमायाध्यैर्भावपुष्पैः अर्चयेत् भावगोचरम्। अमायम् अनहङ्कारम् अरागं मदं तथा। अमोहकमदम्भं च द्वेषाक्षोभको तथा। अमात्सर्यमलोभं च दशपुष्पं विदुर्बुधा। अहिंसा परमं पुष्पं पुष्पमिन्द्रियनिग्रह। दया पुष्पं क्षमा पुष्पं ज्ञानपुष्पं च पञ्चमम् इति पञ्चदशैर्भावपुष्पैः सम्पूजयेत् शिवम्। बोलते हैं अनाहत ध्वनिर्घंटा वायु तत्व च चामरम। जो घंटा है वो अनाहत ध्वनि है। जो हम घंटा के पूजा में बजाते हैं वो एक प्रकार से अनाहत ध्वनि का स्वरूप बताया जाता है। वायु तत्व च चामरम, वायु का जो तत्व है उसको चामर, जो हम चामर भगवान के लिए अर्पित करते हैं, उनको हवा देते हैं, वो वायु का स्वरूप बताया गया। सहस्रारम भवेत छत्रम, और भगवान के सिर के ऊपर जो छत्र प्रदान किया जाता है वो हमारे मस्तक पे जो छत्र है उसी को ही प्रदान किया गया है। इस प्रकार से बहुत सुंदर प्रकार से अपने आप को आप समर्पित करते हुए इस Manas puja का हम प्रतिदिन आयोजन करते हैं भगवान श्री रामकृष्ण देव की नित्य पूजा करने के समय। ओम श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।